अरे यार, क्या सिर्फ मैं ही थी, जो नहीं जानती थी, कि बन्नी इतने एडवेंचरस हो सकते हैं? चलो, एक कहानी सुनाती हूँ. एक बार की बात है, एक हरे भरे जंगल में रहता था एक चंचल सा बन्नी, जिसका नाम था बिन्नी. बिन्नी को हमेशा नई नई जगह घूमना बहुत अच्छा लगता था. एक दिन उसने सोचा कि क्यों ना जंगल से बाहर जाकर देखा जाए? कूधते फांधते वो जंगल के किनारे पहुँच गई और वहां उसे एक सुन्दर तितली लिखी. बिन्नी ने पूछा, तितली बेहन, क्या मैं तुम्हारे साथ चल सकती हूँ? तितली मुस्कुराई और बोली, हाँ क्यों नहीं? तितली, बिन्नी को एक ऐसे बगीचे में ले गई, जो रंग विरंगे फूलों से भरा था. बिन्नी ने फूलों को सुंगा, और जब पंखुडियों ने उसकी नाक गुद-गुदाई, तो वो खिल-खिलाकर हंस पड़ी. तब ही वहां गिलहरी गुड्डू आ गया. गुड्डू ने पूछा, बिन्नी, क्या तुम मेरे साथ लुकाचिपी खेलोगी? बिन्नी और गुड्डू ने खूब मस्ती की. जैसे ही सूरज ढलने लगा, बिन्नी को याद आया कि उसे घर जाना है. उसने गुड्डू और तितली को धन्यवाद कहा और घर की तरफ कूद गई. उस रात, बिन्नी ने अपने नए दोस्तों और उनके साथ बिताए एडवेंचरस दिन के सपने देखे. हमें उमीद है कि बिन्नी की कहानी आपके नन्हे मुन्नों के चहरे बर भी मुस्कान ले आएगी.